हेलो फ्रेंड्स, जय श्री कृष्णा। मैं हूँ उमर, आपका स्वागत है मेरी किचन में।
आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा शानदार गोभी के कोफ्ते की रेसिपी।
तो चलिए इस इंटरेस्टिंग सी रेसिपी को शुरू करते हैं।
तो ये गोभी के कोफ्ते बनाने के लिए मैंने यहाँ पे 500 ग्राम की जितनी गोभी ले ली थी, जिसे डंठल काट के मैंने इसके फूल अलग कर लिए हैं और इसे बहुत अच्छे से वॉश करने के बाद मैंने इसे एक कपड़े से पोंछ के अच्छे से सुखा लिया है। ध्यान रहे कि आपको इसमें पानी नहीं लेना है, पानी सारा इसका सुखा देना है। अब हमें क्या करना है कि इसे कद्दूकस करना है, तो आप चाहें तो इसे कद्दूकस से भी कद्दूकस कर सकते हैं या फिर अगर आपके पास चॉपर है तो आप उसे चॉपर में डाल के भी एकदम फाइन चॉप कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे देखिए इस तरह से चॉपर में डाल के इसको एकदम फाइन चॉप कर लिया है। इसका जो टेक्सचर है ना बिल्कुल कद्दूकस की हुई गोभी जैसा ही आ जाता है और मेहनत एकदम कम लगती है। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे अदरक, लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट एक टेबल स्पून के जितना, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। साथ ही एक चम्मच के जितनी हम इसमें अजवाइन डाल देंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच तीखी वाली लाल मिर्च डाली है मैंने, आप तीखा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। आधा चम्मच जीरा डाल देंगे, एक चम्मच भर के धनिया पाउडर और आधा चम्मच इसमें जीरा पाउडर डाल देंगे। एक प्याज डाल देंगे मीडियम साइज़ का जिसे फाइनली चॉप किया है और खूब सारा हरा धनिया बारीक कटा हुआ डाल देंगे। दो तीन हरी मिर्चें बारीक कटी हुई डाली है मैंने, ये डालना ऑप्शनल है। एक चौथाई चम्मच हींग डाल देंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बेसन। तो बेसन यहाँ पे चार से पाँच टेबल स्पून डाल रही हूँ मैं, अगर ज़रूरत लगेगी तो हम इसमें और ऐड कर लेंगे। पहले एक बार में आप ज़्यादा बेसन इसमें ना मिलाएं, नहीं तो क्या होगा जब आप कोफ्ते खाएंगे तो उसमें गोभी का कम और बेसन का ज़्यादा टेस्ट आएगा। तो अभी मैंने यहाँ पे चार बड़े चम्मच बेसन डाला है और बेसन डाल के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको लगता है कि गोली नहीं बंध रही है तो आप इसमें थोड़ा सा बेसन और ऐड कर सकते हैं। अगर ज़रूरत ना लगे तो आप इसमें बेसन ना ऐड करें। वैसे चार से पाँच टेबल स्पून बेसन इसमें काफ़ी रहता है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे कि ये बहुत अच्छे से बंध जाए। गोभी में क्योंकि पानी होता है तो इसलिए आपको एक से दो चम्मच बेसन लग सकता है, लेकिन यहाँ देखिए गोली अच्छे से बंध रही है ये बिल्कुल, और इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे हमारे जो है मिक्सचर बिल्कुल तैयार हो गया है कोफ्ते बनाने के लिए। लास्ट में हम इसमें नमक डाल देंगे। नमक अभी तक हमने इसमें नहीं डाला था, तो टेस्ट के अकॉर्डिंग या फिर एक छोटा चम्मच आप इसमें नमक डाल सकते हैं। नमक आप इसमें बाद में ही डालें, अगर आप पहले नमक डाल देंगे ना तो ये मिक्सचर बहुत ज़्यादा एकदम पतला हो जाएगा और आप इसको बांधने के लिए आपको बहुत ज़्यादा बेसन मिलाना पड़ेगा। तो नमक डालने के बाद यहाँ पे मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। देख सकते हैं आप ये बैटर एकदम तैयार हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, हाथों को एक बार अच्छे से क्लीन कर लेंगे और हाथों को क्लीन करने के बाद हम इसकी एक छोटे-छोटे नींबू की साइज़ की गोली बना लेंगे। कोफ्ते आप ज़्यादा मोटे-मोटे ना बनाएं, ज़्यादा अगर आप बड़े-बड़े गोली बना लेंगे ना तो फ्राई करते समय क्या होगा, कई बार अंदर से कच्चे रह जाते हैं। तो इसलिए एकदम जो छोटा नींबू होता है ना उसके साइज़ के आप इस तरह से गोलियां बना लें। ये देखिए, और एक बार में जितनी आपकी कढ़ाई में तलनी हो ना उतनी ही आप एक बार में गोली बना के रख लें।
और उसके बाद जब एक बैच फ्राई हो रहा हो तब आप अपनी दूसरी गोलियाँ बना के रेडी कर लें। तो तलने के लिए यहाँ पे मैंने तेल पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। जब तेल मीडियम गर्म हो तब हम इन सारी गोलियों को डाल देंगे। बहुत ज़्यादा एकदम खौलते हुए तेल में या फिर हाई फ्लेम पे हम इसे फ्राई नहीं करेंगे। उससे क्या होगा कि ऊपर से कलर तो बहुत जल्दी आ जाएगा, लेकिन अंदर से बेसन कच्चा रह जाएगा। तो इसलिए मीडियम गर्म तेल में और मीडियम फ्लेम पे हम इसे तब तक फ्राई कर लेंगे जब तक कि इन पे ऊपर अच्छा सा गोल्डन कलर नहीं आ जाता है। डालने के कुछ देर बाद हम इसे टच नहीं करेंगे और इस तरह से इसके ऊपर तेल का छिड़काव कर देंगे, जिससे कि इसकी स्किन जो है वो ऊपर से भी एकदम फर्म हो जाएगी। और जब ये हल्के से नीचे हमें ब्राउन दिखाई देने लगेंगे एक से दो मिनट के बाद, तब हम इसकी साइड को इस तरह से चेंज कर देंगे। देखिए, फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा हाई फ्लेम पे नहीं करेंगे, नहीं तो कोफ्ते अंदर से कच्चे भी रह सकते हैं। तो बस अब जिस साइड से ब्राउन नहीं हुआ है उस तो वो नीचे तेल की तरफ कर देंगे और चारों तरफ से उलटते पलटते हुए हमें इसे अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाने तक फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सारे ही कोफ्ते हमारे बहुत अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। बस इससे ज़्यादा ब्राउन हमें इसे नहीं करना है। अब हम इसे गैस पे से निकाल लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कोफ्तों पे बहुत अच्छा सा एकदम गोल्डन कलर आ चुका है और ये कितने देखने में बहुत ही अच्छे लग रहे हैं और खाने में तो और भी ज़्यादा टेस्टी और शानदार है। इसी तरह से हम अपने सारे कोफ्ते फ्राई कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, आप चाहें तो ये जो गोभी के कोफ्ते हैं ना, इनको बिना ग्रेवी के इसी तरह मतलब पकौड़ों की तरह आप इसे ऐसे ही हरी चटनी या फिर लाल चटनी के साथ सर्व कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। आप एक बार इस तरह से खा के देखें, बहुत ही मज़ेदार लगेंगे। लेकिन आज हम इसकी ग्रेवी बना रहे हैं तो पहले हम इसके लिए ग्रेवी बना लेते हैं। तो ग्रेवी बनाने के लिए यहाँ पे एक कढ़ाई में दो बड़े चम्मच के जितना सरसों का तेल डाला है मैंने। आप चाहें तो रिफाइंड तेल भी डाल सकते हैं। अब सरसों के तेल को अच्छा सा धुआँ आ जाने तक गर्म होने देंगे। जब धुआँ आने लगेगा तो गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच के जितना जीरा और एक चौथाई चम्मच हम इसमें हींग डाल देंगे। अब यहाँ पे मैंने कुछ खड़े मसाले लिए हैं, दो तेज़पत्ता, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची और दो लौंग। ये सारे खड़े मसाले तेल में डाल देंगे और लो फ्लेम पे इन मसालों को कुछ देर के लिए हम इसी तरह से भून लेंगे। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो मीडियम साइज़ के प्याज, मैंने बारीक चॉप करके लिए हैं चॉपर में डाल के, ये देखिए ये डाल देंगे। अब प्याज को भी हमें तब तक भून लेना है जब तक प्याज का कलर एकदम अच्छा सा गोल्डन ब्राउन नहीं हो जाता है और फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं प्याज पे अच्छा सा एकदम गोल्डन कलर आ चुका है, प्याज एकदम डार्क कलर के दिख रहे हैं। तो अब हम इसी स्टेज पे गैस की फ्लेम को एकदम लो कर देंगे और इसमें कुछ और ऐड कर लेंगे। तो यहाँ पे एक बड़ा चम्मच के जितना मैं अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट डाल रही हूँ। एक बड़ा चम्मच भर के लाल मिर्ची पाउडर, ये तीखी वाली लाल मिर्चें हैं। आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर और आधा चम्मच मैंने यहाँ जीरा डाला है। एक चम्मच मैंने यहाँ कश्मीरी लाल मिर्चें डाली है, इससे हमारी ग्रेवी का कलर बहुत अच्छा आएगा।
इन सारे मसालों को हमें भून लेना है, लेकिन अभी हम क्या करेंगे, इसमें पानी मिला देंगे जिससे कि हमारे मसाले जलेंगे नहीं। तो यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप के जितना पानी डाल दिया है। पानी डाल के भूनने से क्या होगा, एक तो मसाले अच्छे से पक जाएँगे और ऊपर से क्या होगा कि जलेंगे भी नहीं और मसालों का कलर भी एकदम अच्छे से निकल के आएगा। तो बस अब इन मसालों को हमें तब तक फ्राई कर लेना है जब तक इनमें से तेल सेपरेट होना स्टार्ट नहीं हो जाता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला हमारा अच्छे से भुन गया है और इसमें से तेल भी अब सेपरेट होना शुरू हो चुका है। तब इसी स्टेज पे हम डाल देंगे इसमें दो छोटे साइज़ के टमाटर जिसको मैंने मिक्सी में चला के पेस्ट बना लिया है। साथ ही हम इसमें नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, या फिर आप एक छोटा चम्मच नमक इसमें डाल सकते हैं। अब नमक डाल के इस टमाटर को मसाले के साथ अच्छे से भून लेंगे। यहाँ पे हमें टमाटरों को जब तक भून लेना है जब तक कि टमाटर का जितना भी मॉइस्चर है ना वो सारा सूख नहीं जाता है और ये मसाला हमारा बहुत अच्छे से भून नहीं जाता है और इसमें से तेल भी सेपरेट होना स्टार्ट नहीं हो जाता है। आप चाहें तो इसे ढक के भी भून सकते हैं, लेकिन मैंने आज यहाँ पे इसको खुला इसी तरह से भून लिया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं टमाटर का सारा पानी एकदम अच्छे से सूख गया है। अभी मैंने फ्लेम को हाई कर दिया है। हाई फ्लेम पे हम एक मिनट के लिए टमाटरों को और भून लेंगे, जिससे कि हमारा सारा मसाला अच्छे से भून जाएगा और इसमें से तेल भी एकदम अलग हो जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मसाला एकदम अच्छे से भून चुका है और इसमें से अब ऑयल भी सेपरेट होना शुरू हो गया है। तो इसी स्टेज पे ये मैं यहाँ पे मिला रही हूँ दो बड़े चम्मच के जितनी फ्रेश क्रीम। आप चाहें तो घर की मलाई भी यूज़ कर सकते हैं। थोड़ी सी कसूरी मेथी और आधा चम्मच मैंने यहाँ पे गरम मसाला डाला है। कसूरी मेथी, गरम मसाला और ये फ्रेश क्रीम डालने से ना इसका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब इन सारी चीज़ों को डाल के एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और दो से तीन मिनट तक के लिए अच्छे से पका लेंगे जब तक कि फ्रेश क्रीम भी अपना ऑयल छोड़ना शुरू नहीं कर देती है। तो यहाँ पे दो से तीन मिनट हो चुके हैं, मसाला हमारा अच्छे से रेडी हो गया है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे दो कप के जितना पानी। पानी आप चाहें तो यहाँ पे गुनगुना भी ले सकते हैं। अब पानी डाल के मसाला अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये जो कोफ्ते होते हैं ना, ये पानी बहुत सोखते हैं फ्रेंड्स, तो हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा सा पानी और मिलाएंगे, क्योंकि ये ना ग्रेवी अभी बहुत गाढ़ी है और जब हम इसमें कोफ्ते डालेंगे तो और गाढ़ी हो जाएगी। तो मैंने यहाँ पे एक कप पानी पहले डाला था और एक कप पानी मैंने इसमें अब डाल दिया है। तो टोटल मैंने यहाँ दो कप पानी डाला है। अब इस पानी को हम एक उबाल आने देंगे और फ्लेम को हाई कर देंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं इस पानी में अच्छे से उबाल आ चुका है। एक बार अच्छे से मिक्स करेंगे और अब हम इसमें हमने जो अपने कोफ्ते बना के रखे थे ना, वो इसमें सारे डाल देंगे। यहाँ पे आपको फ्रेंड्स कोफ्ते थोड़े कम लग रहे होंगे क्योंकि कुछ हमारे घर में सबने इसी तरह से खा लिए। ये कोफ्ते ना ये गोभी के पकौड़ों की तरह बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो जितने बचे हुए थे वो सारे मैंने ग्रेवी में डाल दिए हैं। एक बार हम अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसे ढक्कन लगा के ढक के पाँच मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे इसी तरह से पका लेंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसको गैस पे नहीं पकाना है, सिर्फ पाँच मिनट के लिए पकाएंगे। और बस यहाँ पे देख सकते हैं पाँच मिनट पूरे हो चुके हैं और गैस की फ्लेम को अब हम बंद कर देंगे और इसके ऊपर से डाल देंगे हरे धनिए की पत्ती। और ये हमारी टेस्टी, मज़ेदार और एकदम शानदार gobi ke kofte ki sabji बनके रेडी हो गई है। तो फ्रेंड्स ये कोफ्ते अभी इसमें बहुत ज़्यादा एकदम नरम हो चुके हैं तो मैं इसको बहुत ज़्यादा मिक्स अभी नहीं करूँगी, बस हल्के हल्के हाथ से हमें इसको इस तरह से चला लेना है। और आप ग्रेवी का टेक्सचर भी देख सकते हैं कि ग्रेवी हमारी एकदम परफेक्ट बनी है। फ्रेंड्स, इसी स्टेज पर मैं आपको याद दिला दूँ कि अगर आपको मेरी ये recipe पसंद आ रही है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। तो बस चलिए अब हम इसे जल्दी से सर्व कर लेते हैं और देखने में ही आप देख सकते हैं गोभी के कोफ्ते कितने शानदार लग रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आप भी एक बार इस तरह से गोभी के कोफ्ते की recipe को अपने घर में ज़रूर ट्राई करें और ट्राई करने के बाद ये recipe आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में जो बेल बटन है उसको भी प्रेस कर दें, उससे मेरे आगे आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। तो यहाँ पे मैं आपको एक कोफ्ता तोड़ के दिखाती हूँ कि ये कितना एकदम नरम और एकदम मुलायम बना हुआ है। तो फ्रेंड्स, मैं तो इसे एकदम गरम-गरम फुलकों के साथ एंजॉय कर रही हूँ, आप भी इसे बनाएं और एंजॉय करें।
Thank you.